स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज के यानी 16 अक्टूबर 2023 के करंट अफेयर को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में जांस्कर महोत्सव कहाँ मनाया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लद्दाख। लद्दाख में जांस्कर महोत्सव मनाया गया। ये महोत्सव की तस्वीर है जिसमें लोग मुखौटा पहनकर इस तरह से नृत्य करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह अक्टूबर। हर साल पंद्रह अक्टूबर को यह दिवस मनाया जाता है। यह महोत्सव डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म के उत्सव के रूप में मनाया जाता है और इस साल की इसकी थीम है fail stands for first attempt in learning. Question number three, शतरंज अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियन कौन बने? सही आंसर है option number C, Raunak Sadhwani. Raunak Sadhwani शतरंज अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियन बने और ये रौनक साधवानी की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर फोर, किस कंपनी को नवरत्न का दर्जा दिया गया? सही आंसर है option number B, Ircon International. Ircon International को पंद्रहवीं नवरत्न का दर्जा दिया गया है और राइट्स लिमिटेड को सोलहवीं। क्वेश्चन नंबर फाइव, किसने नागालैंड रेजिमेंट की तीन यूनिट को प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Manoj Pande. Manoj Pande ने नागा रेजिमेंट की तीन यूनिट को प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया। ये थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री मोदी ने नौवें जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली। नई दिल्ली में प्रधानमंत्री ने नौवें जी ट्वेंटी अध्यक्ष शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया यशोभूमि में। क्वेश्चन नंबर सेवन, कोहिमा में Nagaland institute of medical sciences and research यानी एन I M M R का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर है option number D, doctor Mansukh Mandaviya. स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इसका उद्घाटन किया, जो नागालैंड का पहला मेडिकल कॉलेज बना। क्वेश्चन नंबर एट, लगातार दूसरे वर्ष 2022-23 के लिए रिफाइनरी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार किसने हासिल किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, M R P L. M R P L लगातार दूसरी बार रिफाइनरी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार हासिल किया। इसकी full form Mangalore refinery and petrochemicals limited है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने कहा सागर परिक्रमा के दसवें चरण की शुरुआत की? सही आंसर है option number A Chennai. Chennai में केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला ने सागर परिक्रमा की दसवें चरण की शुरुआत की और ये इनकी तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर टेन, किसने एनिमेटेड सीरीज क्रिस त्रिश और बाल्टी बॉय भारत हैं हम का ट्रेलर रिलीज किया? सही आंसर है option number A Anurag Thakur. Anurag Thakur ने एनिमेटेड सीरीज क्रिस त्रिश और बाल्टी बॉय भारत हैं हम का ट्रेलर रिलीज किया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आईसीएआई ने अकादमिक सहयोग के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर है option number D IGNOU. IGNOU के साथ आईसीएआई ने अकादमिक सहयोग के लिए समझौता किया। इग्नू का फुल फॉर्म इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय है। Question number twelve, Bharti AXA life insurance में उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी कौन खरीदेगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी भारतीय समूह। भारतीय समूह उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदकर अब इसकी पूरी मालिक बन चुकी है, क्योंकि इससे पहले भी इसने खरीद लिया था काफी शेयर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी ने किस कंपनी की जांच करने को कहा? सही आंसर है option number D Adani Gulf Ties. Adani Gulf Ties के लिए जांच करने के लिए सेबी ने कहा और ये गौतम अडानी की तस्वीर है जो इसके चेयरमैन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसने इंटेलिजेंट शिकायत निगरानी प्रणाली 2.0, सार्वजनिक शिकायत पोर्टल और ट्री डैशबोर्ड में स्वचालित विश्लेषण का शुभारंभ किया? सही आंसर है option number B doctor Jitendra Singh. Doctor Jitendra Singh ने इन तीनों पोर्टलों को लॉन्च किया। ये लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री हैं और ये इनकी तस्वीर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ग्यारहवां जोहर कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? सही आंसर है option number C Malaysia. Malaysia में ग्यारहवें जोहर कप 2023 का आयोजन किया गया और ये इस साल का इसका लोगो है। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 15 अक्टूबर के इतिहास की ओर। सत्रह सौ सत्तावन में ऑस्ट्रिया की सेना ने जर्मनी की राजधानी बर्लिन पर कब्जा किया। 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल का प्रथम विभाजन हुआ। 1915 में ब्रिटेन ने बुल्गारिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा की।
1923 में राय और वॉल्ट डिज्नी ने वॉल्ट डिज्नी कंपनी की स्थापना की। उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने ब्रिटिश क्षेत्र पर पहला हमला किया। 1942 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान से चालीस हजार लोगों की मौत हो गई। 1944 में भारत के जाने माने तबला वादक लच्छू महाराज का जन्म हुआ। 1948 में भारत की प्रसिद्ध अभिनेत्री और भरतनाट्यम की नृत्यांगना हेमा मालिनी का जन्म हुआ। 1948 में उड़ीसा के चौदहवें मुख्यमंत्री नवीन पटनायक का जन्म हुआ। उन्नीस सौ इक्यावन में पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री लियाकत अली खान का की रावलपिंडी में गोली मारकर हत्या हो गई। उन्नीस सौ उनसठ में राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद की स्थापना हुई। उन्नीस सौ चौंसठ में चीन ने अपना पहला परमाणु विस्फोट किया। 1978 में भारतीय क्रिकेटर कपिल देव ने पाकिस्तान के खिलाफ फैसलाबाद में अपने टेस्ट करियर का आगाज किया। 2005 में जी ट्वेंटी देश वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ में सुधार के लिए एकमत हुए। 2012 में सौरमंडल के बाहर एक नए ग्रह अल्फा सेंचुरी बीबी का पता चला। Thank you very much. अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।